सो, आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे about iOS story, iOS fonts, emoji and all. So finally इस वीडियो में आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूँ। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। सो इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपकी सारे इशू, सारी प्रॉब्लम इजीली सॉल्व हो सके। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। So without wasting any more time let's get started. So first of all आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करके होनिस्टा का लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर लेना है। Then आपको जेड आर्चिवर को ओपन करना और यहाँ पर आपको डाउनलोड्स में चले जाना है। सो यहाँ पर आपको होनिस्टा की जिप फाइल देखने को मिल जाएगी। सो सिंपली से इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना। इसके जो पासवर्ड है वो आपको वीडियो में कहीं देखने को मिल जाएंगे। सो पूरा वीडियो केयरफुली देखना। सो एक्सट्रैक्ट करने के बाद सिंपली से इसे अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर लेना। आपको थोड़ा सा वेट करना, उसके बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा। Then आपको इसे ओपन करना है और उसके बाद एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना और उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। Then यहाँ पर आपको लॉगिन पेज देखने को मिल जाएगा। सिंपली से यहाँ पर आपको अपनी इंस्टाग्राम आईडी को लॉगिन कर लेना है। सो लॉगिन हो जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो सिंपली से ऊपर की तरफ आपको एक सेटिंग वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, वहां पर आपको सिंपली से क्लिक कर लेना है। सो then यहाँ पर आपको बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी। सो सिंपली से यहाँ पर जो स्पेशल फीचर्स वाला ऑप्शन है वहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। सो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर जो वीडियो पोस्ट ऑटो प्ले वाला ऑप्शन है उसे यहाँ पर इनेबल कर लेना है। इससे जो पोस्ट वाले वीडियोज है वो ऑटोमेटिकली प्ले होते रहेंगे, बार बार आपको प्ले करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक रिमूव सजेस्टेड पोस्ट और पेजेस वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, इनको भी आप इनेबल कर सकते हैं अगर आपको बार बार सजेशंस में नहीं चाहिए। और इसके अलावा भी यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे जिनको आप अपने हिसाब से इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली से बैक आ जाना और यहाँ पर जो इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन है वहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। सो यहाँ पर सबसे पहले सिक्सटी सेकेंड स्टोरी वाले ऑप्शन को इनेबल कर लेना है। Then यहाँ पर आपको एक थ्रेड वाला ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। सो इसको भी आप चाहे तो इनेबल कर सकते हैं। सो उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन और इसे यहाँ पर आपको इनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना और इस ऐप को रिस्टार्ट कर लेना है। उसके बाद जो होम बटन है इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। Then यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पॉपअप शो होगा। सो उसके बाद यहाँ पर आपको गो टू डेवलपर ऑप्शंस पर क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। सो सिंपली से यहाँ पर आपको मेटा कॉन्फ़िग सेटिंग्स पर क्लिक कर लेना और यहाँ पर आपको सर्च करना क्लिप्स वीडियो स्टिकर। उसके बाद यहाँ पर जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है क्लिप्स न्यू स्टिकर वाला उसे इनेबल कर लेना और उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसको भी इनेबल कर लेना है। सो उसके बाद इस ऐप को फिर से रीस्टार्ट कर लेना है। उसके बाद अगर आप रील सेक्शन में जाके किसी भी रील को अपनी स्टोरी में शेयर करोगे सो वो कुछ इस तरह की राउंड एज में देखने को मिलेगी। सो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ राउंड एज देखने को मिल जाएगी, लेकिन ऊपर की तरफ राउंड एजेस नहीं देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको एक वॉचफुल रील वाला ऑप्शन भी देखने को मिलेगा। सो अगर आप पीएनजी यूज नहीं करना चाहते तो कुछ इस तरह से आप रील शेयर कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पीएनजी यूज कर सकते हैं। सो सिंपली से आपको बैक आ जाना और यहाँ पर आपको फिर से सेटिंग्स में चले जाना है। सो मेटा कॉन्फिग सेटिंग्स में जाके क्लिप्स वीडियो स्टिकर्स वाले दोनों ऑप्शन को डिसेबल करके फिर से ऐप को रिस्टार्ट कर देना है। देन आपको फिर से किसी भी रील को अपनी स्टोरी में ऐड कर लेनी है। उसके बाद अपने हिसाब से इसे थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद स्टिकर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको ऐड फोटो में चले जाना है। सो यहाँ पर आपको ये पीएनजीज देखने को मिल जाएंगे। सो अपने रील के अकॉर्डिंग आपको कोई सा भी पीएनजी चूज कर लेना है। उसके बाद अपने रील पर प्रॉपरली इसे ऐड करके एडजस्ट कर लेना है। सो ये सारा हाई क्वालिटीज पीएनजीज की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सो वहाँ से आप इजीली इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं और इजीली यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपकी स्टोरी देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगने वाली है। सो देन यहाँ पर आपको बैक आ जाना और यहाँ पर आपको चले जाना नोट सेक्शन में। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें नोट वाला फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको एक म्यूजिक वाला ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। सो इन्हें इनेबल करने के लिए सिंपली से यहाँ पर आपको सेटिंग्स में चले जाना और यहाँ पर आपको सीक्रेट ऑप्शन में चले जाना है। सो यहाँ पर आपको नोट सर्च करके इन दोनों ऑप्शंस को इनेबल कर लेना और उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे सो यहाँ पर आपको म्यूजिक इन नोट वाला ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। इसे भी यहाँ पर आपको इनेबल कर लेना है। सो इसके अलावा भी यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे जिनको आप अपने हिसाब से इनेबल कर सकते हैं। देन यहाँ पर आपको स्टोरी सेक्शन में चले जाना है और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। उसके बाद rounding the corner of add story वाले ऑप्शन को भी इनेबल कर लेना है। इससे आपको iPhone Story रीमेंशन देखने को मिल जाएगा। देन इस ऐप को रिस्टार्ट कर लेना। उसके बाद अगर आप किसी भी स्टोरी को रीमेंशन करोगे तो वो राउंड कॉर्नर में आईफोन जैसी देखने को मिलेगी, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगती है। और उसके अलावा अगर आपको iPhone emoji प्लस फॉन्ट चाहिए तो उसके लिए आपको फिर से सेटिंग्स में चले जाना। देन यहाँ पर आपको थीम एंड यूआई में चले जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इमोजी टाइप पर क्लिक करके iOS 16 emoji पैक को सेलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना, देन ओके कर देना है। उसके बाद सिंपली से आपको बैक आ जाना और जेड आर्चिवर ओपन करना और यहाँ पर आपको डाउनलोड्स में चले जाना है। सो यहाँ पर आपको iOS fonts देखने को मिल जाएंगे। सिंपली से इन्हें एक्सट्रैक्ट कर लेना है। इनकी जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगी, वहाँ से इन्हें डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद फिर से ओनिस्टा ओपन करना और यहाँ पर आपको एड स्टोरी फॉन्ट पर क्लिक करके फ्रॉम लोकल स्टोरेज पर क्लिक कर लेना है। देन आपको डाउनलोड्स में चले जाना है। यहाँ पर वो सभी फॉन्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। सिंपली से सभी को सेलेक्ट करके सेलेक्ट पर क्लिक करना। उसके बाद वो सभी फॉन्ट्स यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। उसके बाद इस ऐप को फिर से रिस्टार्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एड स्टोरी में चले जाना और यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे के सारे फॉन्ट्स और सारे के सारे iOS emojis यहाँ पर सभी फॉन्ट्स में वर्क कर रहे हैं, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लग रहे हैं। उसके बाद सिंपली से आपको बैक आ जाना और यहाँ पर आपको एक और हिडन फीचर देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप किसी भी चैट को इजीली हाइड कर सकते हैं। सो सिंपली इस चैट को प्रेस एंड होल्ड करके रखना। देन यहाँ पर नीचे की तरफ सबसे लास्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हाइड दिस चैट का।
उस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद go to set hidden chat lock पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ सेट हिडन चैट लॉक वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सिंपली से उस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप पासवर्ड प्लस फिंगरप्रिंट दोनों इजीली सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सिंपली से अपने हिसाब से कोई भी पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से बैक आ जाना है। उसके बाद आपको जो भी चैट को हाइड करना है सिंपली से उसको प्रेस एंड होल्ड करके हाइड दिस चैट पर क्लिक करना है। उसके बाद वो हाइड हो जाएगी। और उसको वापस देखने के लिए यहाँ पर आपको सर्च बटन के पास एक आई वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट या पासवर्ड कुछ भी लगाकर उसे देख सकते हैं। सो यही थी आज की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। और अगर आपको कोई भी डाउट है या कोई भी प्रॉब्लम आ रही है सो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप चाहे तो मुझे इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए please do like share and subscribe.